फ्रेंड्स, मेरा नाम उमैर है और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel student of bakers. आज मैं आपको chocolate mousse cake के बारे में बताऊंगा। बनाने का तरीका भी बहुत ही आसान है और टेस्ट भी इसका बाकी केकों से बहुत अच्छा होता है। इसकी गार्निश का भी बताऊंगा, वो भी बहुत आसान होगी। तो चलें शुरू करते हैं। 230 ग्राम आपने वाइट चॉकलेट लेनी है। ये चॉकलेट स्लैब है, बेकरी शॉप से मिलेगी। 100 ग्राम उसमें आइसिंग शुगर ऐड कर लें या नॉर्मल जो शुगर घर पे होती है वो वाली उसमें ऐड कर लें। इसके बाद 330 ml milk लेना है, वो ऐड करना है और 10 ग्राम 10 ग्राम Gelatin इसमें ऐड कर देनी है। फिर Condense milk होता है, 60 ml ऐड करना है। अगर Condense milk नहीं है तो शुगर 60 ग्राम मज़ीद ऐड कर लें, लेकिन Condense milk से ये है कि टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो अंडों की जर्दी आपने इसमें ऐड करनी है, सिर्फ जर्दी ऐड करनी है, सफ़ेदी ऐड नहीं करनी। इन सबको मिक्स कर लें और चूल्हे के ऊपर लो फ्लेम पे आपने रखना है इसको। इसको हिलाते रहना है साथ साथ। स्पैचुला ले लें या विस्क ले लें, इसको बॉइलिंग तक हिलाना है। ये बॉईल होगा अच्छी तरह, इसका मिल्क जो है वो कम रह जाएगा और चॉकलेट चॉकलेट रह जाएगी बाकी। पाँच से दस मिनट लगेंगे, ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा। जिस तरह सॉस होती है चॉकलेट सॉस, बिल्कुल इस शेप में आ जाएगा। देखें, इसको उतार लेना है, थोड़े इससे पहले ही उतार लें या इस टाइम पे उतार लें, नो प्रॉब्लम। ये देखें, बिल्कुल चॉकलेट जिस तरह सॉस होती है वैसी ये बन गई है। इसको दूसरे बर्तन में कर लें ताकि जल्दी ठंडी हो जाए। इसको बिल्कुल ठंडा करना है, तकरीबन 20 से 25 मिनट तक इसको ठंडा करना है। अलग रखते हैं इसको। 5-10 मिनट बाद थोड़ा हिला भी दिया करें इसको। उसके बाद whipping cream है, 330 ml है, 330 ml whipping cream ले लेनी है आपने। उसको विप करना है।
बहुत ज़्यादा विप नहीं करना, थोड़ा सॉफ्ट रखना है उसको, क्योंकि इसमें जब चॉकलेट ऐड होगी तो ये ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगी। अभी जो चॉकलेट का, जो चॉकलेट की सॉस बनाई है वो ठंडी हो गई है, उसको आपने Whip cream में ऐड कर लेना है। थोड़ा सा ऐड करना है, उसको मिक्स कर लेना है। अगर आप मशीन में है, मिक्सर आपके पास, तो थोड़ा थोड़ा ऐड करते जाएं, मशीन चलती रहे। मैं क्योंकि हाथ के साथ ऐड कर रहा हूँ तो इसलिए इसको दो से तीन हिस्सों में डिवाइड करके मिक्स करूँगा और ऐड करता जाऊँगा। ये दो दफ़ा कर लिया, तीसरी दफ़ा। मिक्सिंग इसकी अच्छे अच्छी तरह कर लें क्योंकि ये नीचे बैठ जाती है और फिर जम जाती है, तो इसकी थोड़ी जिस तरह लम्स होते हैं, रोड़ी टाइप होती है, वो बन जाती है, तो वो बाद में मिक्स नहीं होती। फिर इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है, जिस तरह वनीला आइसक्रीम होती है थोड़ा उस जैसा होता है। cake ले लें, कोई भी cake शीट, मैंने ये स्विस रोल बनाया था तो उसकी शीट बची हुई थी एक, तो ये ले लें या कोई भी cake ले लें आप। cake के बग़ैर भी अगर आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। नीचे बटर पेपर लगा लें और उसके ऊपर cake का ये जो मिक्सचर बना हुआ है क्रीम का, इसको भर दें, वैसे भी बन जाता है, लेकिन cake के साथ थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। इसको कट कर लिया मैंने और ट्रे में नीचे लगा लिया। जो पैन है मेरे पास उसके साइज़ का कट करके उसको लगा लिया। इसमें अभी वो जो मिक्सचर बनाया था वो फिल कर देते हैं। देखें बिल्कुल हार्ड हो गया वो। कोशिश करने जितना जल्दी हो सके चॉकलेट मिक्स करने के बाद जितना जल्दी हो सके उसको पैन में फिल कर दें। हर चीज़ आपकी पहले से रेडी हो। cake अगर आपने नीचे लगाना है तो वो लगा हुआ हो। चॉकलेट को क्रीम में मिक्स करें सॉस को, तो उसको जल्दी से फिल कर दें पैन में। इसको तकरीबन 20-25 मिनट 30 मिनट फ्रिज में रखें तो ये जम जाता है। वैसे तो ओवरनाइट रखना चाहिए, लेकिन 25-30 मिनट में भी बिल्कुल जम जाता है। गरम जिस तरह पानी का कपड़ा हो उसको साइड पे लगाएं तब भी उतर जाता है, वैसे भी उतर जाता है, लेकिन नाइफ़ के साथ मैंने इसे उतार लिया।
ये देखें बिल्कुल परफेक्ट जम गया है। अभी अगर तीन चार घंटे बाहर भी रखा रहे तो इसको मसला नहीं है, ये बिल्कुल इसी शेप में रहेगा। जिनको गोल शेप में cake बनाना नहीं आता उनके लिए भी ये बेस्ट है। इस पर ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, मतलब क्रीम नहीं लगानी पड़ती, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती, सिर्फ इसको सॉस को कुक करना है और डाल देना है इसमें। ये ब्लूबेरी है, कोई भी टॉपिंग आप लगा सकते हैं, कैरामल लगा लें, जो आपको पसंद हो वो टॉपिंग ऊपर कर सकते हैं इसके। मेरे पास ब्लूबेरी पड़ी हुई थी, मैंने वो लगा ली है। आपने अगर इसको अच्छी लुक देनी है तो जिस तरह नॉर्मल पाइनएप्पल cake बनाते हैं या chocolate cake बनाते हैं, उस तरह आप इसके ऊपर क्रीम भी अप्लाई कर सकते हैं। उससे ये है कि शाइनिंग में, लुक में थोड़ा सा अच्छा हो जाता है, ऊपर गार्निश अच्छी हो जाती है, दिखने में थोड़ा अच्छा होता है। लेकिन हम जो इस पे गार्निश करेंगे वो भी अच्छी होगी। ये वाइट चॉकलेट है, मेल्ट कर लिए, ओवन के अंदर कर लें या डबल बॉयलर जिस तरह स्टीम के ऊपर करते हैं उस तरह कर लें। मेल्ट कर लिया मैंने और पाइपिंग में डाल के मैंने डबल पेपर नीचे लगाना है। ये देखिए एक पेपर है, एक उसके ऊपर पट्टी मैंने उस साइज़ की काटी हुई है जिस साइज़ का cake का साइज़ है, ऊंचाई है ना, हाइट है जिस साइज़ में, उस साइज़ की पट्टी काट के उसके ऊपर रखी है। आप चाहें तो नीचे वाले पेपर की इतनी ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ ये जो पट्टी है ये काट लें तो ये बन जाएगी। नीचे वाला पेपर मैंने इसलिए लगाया कि टेबल गंदा ना हो। इस तरह कोई भी डिज़ाइन आपके इसके ऊपर बना के जो आपको पसंद हो वो आप cake के इर्द गिर्द लगा सकते हैं। ये मैंने बना के तकरीबन दो से तीन मिनट रखा है तो वो जम गया है। चॉकलेट आपको पता है जम जाती है वापस। तो आप वो जो बीच वाली शीट है वो निकाल लें। तो ये कि थोड़ी ज़्यादा जम गई है तो थोड़ा सा वो साथ ही आ गया है, जो साइड पे लाइनें गई हुई थी वो साथ ही चिपक गई हैं उसकी। तो इसको काट लेते हैं हम। ये सिर्फ आइडिया है, बाकी आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी डिज़ाइन इसके ऊपर बना सकते हैं। ये कि इजीली cake डिज़ाइन हो जाता है इससे और दिखने में भी थोड़ा अच्छा लगता है। वैसे तो जो cake बनाया है जो उसका टेस्ट है वही बहुत अच्छा है, जो भी खाएगा, क्योंकि खाने में टेस्ट अच्छा होना चाहिए।
बाकी सब ऐसे ही चल जाता है। इसको cake के इर्द गिर्द ऐसे लगा दिए। पेपर मैंने नहीं उतारा, पेपर बाद में उतर जाता है। इसको दबा लेना है, हाथ से दबा लेना है, क्योंकि अगर पेपर उतार के लगाएं तो फिर वो टूट जाता है, चॉकलेट जो है वो टूट जाएगी। तो इसको अच्छी तरह दबा लें ताकि ये चॉकलेट है वो cake के साथ चिपक जाए। ये चिपक गया। तो इसका जो पेपर है एक साइड से जो ऊपर वाली साइड होगी उससे खींचना शुरू करें तो वो इजीली उतर जाता है पेपर सारा। ये देखें पेपर उतर गया तो वो नीचे वो डिज़ाइन निकला है। आप कोई भी डिज़ाइन जो आपके ज़हन में अच्छा सा डिज़ाइन हो आप लगा सकते हैं। ये मैंने बिल्कुल सिंपल cake बनाया है। अभी मैं इसे काट के दिखाता हूँ आपको। Cake का जो टेस्ट है वो बिल्कुल जैसे आइस आइसक्रीम खाते हैं। अभी सर, सर्दियाँ हैं, सर्दियों में आइसक्रीम तो नहीं खा सकते, तो cake का टेस्ट बिल्कुल वैसा होगा जैसा आइसक्रीम होती है, उससे भी अच्छा होगा। ये देखें बिल्कुल जम गया है। ये दो तीन घंटे चार घंटे बाहर अगर इधर रखा भी रहे तो इसी तरह रहेगा ये। आप इसको फ्रिज में रख।